हेलो दोस्तों, मैं Bishan Dutt TIPS ONLYWIN से। आज हम बात करेंगे दोस्तों बेंगलोर रेस की। 18 नवंबर की रेस है। पहली रेस एक बज के तीस मिनट में, आखिरी रेस पाँच बजे है। और पहली रेस दोस्तों यहाँ पे 1200 मीटर की है, नो विप रेस है और यहाँ पे घोड़े हैं। एक number star concept top horses on field में। लास्ट टाइम सूरन नायडू के नीचे बहुत इंप्रेसिव विक्ट्री थी, स्टार्ट टू फिनिश ही घोड़ा जीता था पौने तीन लेंथों से। और सारे रन ऑलमोस्ट फ्रंट हैं और पी सिद्धाराजू बैठा दिया, नो विप रेस है, अलाउंस का बेनिफिट है। बासठ किलो में सूरज को बैठाने से अच्छा शायद चार किलो का अलाउंस लेना सही फ़ायदेमंद हो सकता है। और ड्रॉ भी चार नंबर का है, ज़्यादा बाहर का है नहीं, तो फ्रंट रनर है। उम्मीद करता है एक और बेटर रन देखने को मिले। क्लास फोर भगा रहे हैं, शायद कोई दिक्कत ना हो। और उसके बाद डायनेमिक फोर्स नॉक कर रहा है विक्ट्री के लिए ग्रीन विच के साथ में गुड सेकंड, क्लिम्ट के साथ में मुदस्सर बैठा हुआ था उस दिन भी गुड सेकंड, तो यहाँ पे बिल्कुल चांस बनता है। और ट्रेजर चेस्ट भी तौसीफ खान के नीचे आप देख सकते हैं। वर्ल्ड वाइज मैसूर में दोनों रन बढ़िया हैं घोड़े के यार, क्लास फाइव जीता फिर क्लास फोर में। चार नंबर पहले रन पे जो भी इंसिडेंट रहा ये मेरे ख्याल से अपसेट प्लेस। पाँच number cat whisker last season का एक रन लिया हुआ है घोड़े ने, तो उसका बेनिफिट हो सकता है यहाँ पे। छः नंबर अपसेट प्लेस देख सकते हैं, बी हरीश प्रसन्ना जी के घोड़े पे काफ़ी टाइम बाद अपसेट के लिए देख सकते हैं। काफ़ी घोड़े हैं यार इस रेस में। सात नंबर एलवेडन लास्ट टाइम जब ये मैसूर में भागा था तो शायद कुछ लोगों को याद होगा, मैंने कहा भी था कि ये घोड़ा यार मैसूर क्यों भाग रहा है, वो भी शायद सीज़न के लास्ट दिन भागा ये घोड़ा, फेवरेट होके पांचवा लगा, काफ़ी पीछे ही आ, रह गया जो भी इंसिडेंट हुआ। और यहाँ पे अब दोबारा एक तरीके से जहाँ पे भागना चाहिए था वहीं भाग रहा है बेंगलोर में। एक बेटर रन की उम्मीद कर सकते हैं, सरप्राइज कर सकता है। आठ नंबर इजाबेल लास्ट रन बढ़िया था, बेंगलोर मैडम रिच के साथ में दसवें से गुड सेकंड लगा है, तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे पोजीशन बेटर लेके बैठे और चांस बिल्कुल बनता है। दस नंबर है पन्यूमा फ्लूक दे रहा है, अपसेट कर सकता है दोस्तों ये घोड़ा। और यहाँ पे मैं सिंगल ही पिक लेके चलूँगा यार, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ। वैसे ही नो विप रेस है, बेटर रहेगी अगर छोड़ सके तो, बट जो घोड़ा यहाँ पे सिंगल हॉर्स मुझे दिख रहा है कि उम्मीद करते हैं बोर्ड में रहे। और नो विप रेस के अकॉर्डिंग मैं लेके चलूँगा स्टार कॉन्सेप्ट को, पी सिद्धा राजू, शायद विप भी मिलने वाली होगी लड़के को यार, अच्छी राइड कर रहा है काफ़ी समय से। तो उसके बाद सेकंड रेस में आ जाते हैं, सोलह सौ मीटर थ्री ईयर ओल्ड की रेस है। यहाँ पे दो नंबर ब्रेव मेजेस्टी, मैं सिर्फ नाम लेके चलूँगा, बाकी मैं यहाँ पे ब्रीफ कर देता हूँ। ब्रेव मेजेस्टी और यहाँ पे कुछ घोड़े हैं साथ में भागे हुए हैं। अभी मैं नीचे आता हूँ, नेवादा गोल्ड भी आ, ये साथ में भागा हुआ है। और पाँच नंबर स्टार विंस की इरफान घटाला जी के घोड़े पे मेरे ख्याल से लास्ट टाइम सलाजार जो इंसिडेंट हुआ था उसके बाद अब जाके ये इरफान घटाला जी के घोड़े पे सूरज नेहरू देखने को मिल रहा है। और blazing saddle honour Neeraj Tyagi ji, देखते हैं कैसा रन देता है घोड़े पे। आ, मतलब दो रन पे तो जो लास्ट हैं दोनों डर भी भागा हुआ है घोड़ा, तो एक बेटर रन की उम्मीद करी जा सकती है। सूरज के नीचे सोलह सौ मीटर में गुड थर्ड लगा हुआ है घोड़ा नॉर्वेन वुड के आगे, तो चांस बिल्कुल बनता है। सनलित पाथ अपसेट आप देख सकते हैं, इरफान घटाला जी का ही घोड़ा है ये भी। आठ नंबर एविसेना एंटनी राज, लास्ट टाइम दो रन आर्मरी के साथ में भी गुड थर्ड हुआ, सिरबिलिस के साथ में भी थर्ड, तो यहाँ पे मैसूर के रन थे बट। और नौ नंबर मिस्टिकल एयर पहला रन है, न्यू अप्रोच का बच्चा है और सरप्राइज आप देख सकते हैं इस घोड़े को यार। और ग्यारह नंबर भी जैसा मैंने बताया दो घोड़े ऊपर ऑलरेडी जो बताया मैंने अभी आ, विक्टोरिया दूरदर्शी सनी दूर सनी के साथ में, मतलब जो भी नाम था घोड़े का यार, उसके साथ में भागे हुए हैं ये घोड़े, ब्रेव मेजेस्टी और नेवाडा गोल्ड। और उसी के साथ में रिगल एरिस्टोक्रेसी भी भागा था और एक तरीके से यार लास्ट रन बढ़िया था और गुड सेकंड हुआ है। सकलेन बैठा हुआ था, नीरज रावल बैठ गया और नीरज रावल इम्तियाज खान जी के घोड़े पे काफ़ी मतलब अच्छे घोड़ों पे बैठा हुआ है। लग तो रहा है कि कुछ मतलब अच्छी विक्ट्री देखने को मिले। तो फिलहाल इसी रेस से शुरू कर लेते हैं। बारह नंबर है सुपर मार्वेला भी अपसेट आप देख सकते हैं इसको। और इसी रेस से हम देख लेते हैं, पिक में मैं लेके चलूँगा सिंगल हॉर्स यहाँ पे ग्यारह number Regal Aristocracy Neeraj Rawal. Third race दोस्तों मेडन रेस है और मेडन में एक घोड़ा यहाँ पे विड्रॉन है, पाँच नंबर साउदर्न स्टार। और सबसे ज़्यादा जो ट्रैक देखने को मिल रहा है चार नंबर का थोड़ा ट्रैक ठीक दिख रहा है और फोने मैनन एंटनी राज के नीचे। और पिक भी मैं इसी सिंगल घोड़े को लेके चलूँगा यार यहाँ पे फोइनो मैनन एस एंटनी राज। उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे। बाकी तो मेडन रेस है और अक्से वाला घोड़ा जो है वो भी ठीक है, बाकी कोई भी आ सकता है यार, है ना। छः नंबर की कैटेगरी वाइज भी अच्छा है, स्पीकिंग ऑफ विच का बच्चा है। और उसके बाद चौथी रेस दोस्तों, कार्ड इतना इम्प्रेसिव लग नहीं रहा है या कुछ हल्का वो है। और चौथी रेस 1400 मीटर क्लास थ्री की है और यहाँ पे कुछ घोड़े हैं, दो नंबर चैंपियन भी बहुत इंप्रेसिव विक्ट्री है, 1600, 1200 और 2000 क्लास थ्री तक घोड़ा गया है। उसके बाद डरबी भगाया था जमारी के साथ में, फ्रंट रनर है। और यहाँ पे फिर एक तरीके से जिस डिस्टेंस में जीता हुआ है उससे भी एक तरीके से बीच के सेंटर, बीच उसमें जा रहा है, 1200 जीता है, 1600 जीता है, 2000 जीता है, तो 1400 बीच का ही सेंटर हो गया एक तरीके से, आ, मतलब डिस्टेंस हो गया। तो उम्मीद करते हैं एक और बेटर रन देखने को मिले। तीन नंबर फिलॉसफी, जिस तरीके से मैंने बताया इम्तियाज खान जी के घोड़े पे नीरज रावल, और ये फिलॉसफी यार कहाँ, मतलब किस फील्ड से कहाँ आप भगा रहे हैं इस घोड़े को यार। क्लास टू में भी बेंगलोर में फेवरेट था अश्व युद्धवीर के आगे, टॉप वेट में जा रहा है, बिल्कुल ही घोड़ा बनता है यार। और उसके बाद इसी रेस में पाँच नंबर है इस टैलेंटिस, तीनों रन बहुत इंप्रेसिव है। वाई एस श्रीनाथ बैठ गया टॉप वेट में, तो नज़र बनाए रखना दोस्तों इस पे भी, सरप्राइज या अपसेट कर सकता है। बाकी वो दो घोड़े ऊपर के यार काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। सात नंबर गला हार्ड, इसका भी आ, रेटिंग पचपन है, सिंथेसिस के साथ में गुड थर्ड हुआ था। और यहाँ पे जो इंसिडेंट दिखा रहा है हैदराबाद में अनसोल्ड हुआ है, मतलब जूता निकल गया हो घोड़े का, और 1400 मीटर जीता हुआ है, सूटेबल डिस्टेंस है, तो सरप्राइज में आप इसको भी देख सकते हैं। और चार घोड़े हैं यहाँ पे, कहीं ना कहीं पे एक घोड़ा बाहर कौन सा होगा ये देखना पड़ेगा, मतलब मेरी फैंसी के अकॉर्डिंग। और बाकी जो मुझे लग रहा है दो घोड़े जो टॉप में दिख रहे हैं, दो नंबर चैंपियन वे सूरज नरेडू और तीन नंबर फिलॉसफी नीरज रावल। पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, काफ़ी काफ़ी ओपन फील्ड दिख रही है यार, बेंगलोर टर्फ क्लब है और एक नंबर ऑल अट्रैक्टिव ओ हंसनी, ये साथ में भागे हुए घोड़े हैं सारे, प्राइसलेस गोल्ड ओ हंसनी के साथ में दो बारी भाग चुका है, बारह सौ चौथा लगा था और फिर चौदह सौ में गुड सेकंड, क्योंकि सूरज बैठा था, एंटनी राज बैठा दिया है, तो यहाँ पे शायद सूरज होता तो और। और पाँच नंबर इजिंसियस ब्यूटीफुल प्लेस में एस एच पी अपसेट आप देख सकते हैं। छः number polish girl Suraj Naidu same jockey weight जा रहा है। और एक नंबर में मुझे थोड़ा सा यार यहाँ पे मतलब मैं सिंगल ही पिक लेके चलूँगा, एक number all attractive A Imran Khan. Horse wise अगर मैं बात करूँ तो मुझे लगता है कि ये घोड़ा यार बोर्ड में रहना चाहिए, वन टू से बाहर ना हो, बट मुझे जॉकी का थोड़ा सा वो दिख रहा है यार ए इमरान खान, आ, क्योंकि अभी कुछ रन अगर आप देखें तो जॉन ने मतलब ठीक रन दिए हैं और दो बारी जिताया घोड़े को काफ़ी हार्ड राइडिंग करके, और लास्ट टाइम मैसूर में थर्ड हुआ है, उसके बाद इमरान खान बैठा दिया है। खैर वेट वाइज तो कोई ज़्यादा मैटर नहीं कर रहा, बट सिर्फ जॉकी का वो लग रहा है। खैर उम्मीद करते हैं इमरान खान के नीचे एक और बेटर रन देखने को मिले, 1200 का रन है।
उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी रेस में 1600 मीटर क्लास टू की रेस है। यहाँ पे घोड़े हैं एक नंबर सिरेनियस, एक तरीके से फॉर्म में घोड़ा यार। मैसूर में दोनों रन बढ़िया हैं और win my love class one तक घोड़ा गया हुआ है, क्लास टू 1600 मीटर काफ़ी इंप्रेसिव जीता हुआ है। और 1600 का ही आ, मतलब ये रेस है 1600 की। तीन नंबर कलामित्सी वाई एस श्रीनाथ के नीचे अच्छे घोड़ों पे है और नज़र बनाए रखना यार, ये घोड़ा मतलब काफ़ी ऊपर की क्लास देख के आ चुका है और 1600 1800 बहुत इम्प्रेसिव जीता था, तो ये घोड़ा बिल्कुल बनता है यहाँ पे। चार नंबर पुराना, ये क्लास टू भगा रहे हैं यार, थोड़ा सा मुझे लगता है कि इसके लिए इतना मतलब एक टफ फाइट हो सकती है। बाकी अगर क्लास थ्री होता, फोर क्लास थ्री तक तो मुझे समझ आता है, but class two let's see देखते हैं कैसा रन देता है। Victoria Punch upset, king of war भी एस हुसैन बैठा दिया खैर, और वन टू की बैट है। और पिक में मैं लेके चलूँगा दोस्तों दो नंबर विन माई लव, बढ़िया रन है 1600 के हिसाब से। और कोसी कुमार तीन किलो का अलाउंस का ही बेनिफिट दिख रहा है, साढ़े छप्पन किलो में घोड़े ने जाना है। और दूसरा घोड़ा यहाँ पे पिक लेके चलूँगा इसके साथ में मैं एक नंबर सिरेनियस नीरज रावल। ये नीरज बहुत दिख रहा है मुझे, बाकी कलामसी है यहाँ पे यार। अब तीसरा घोड़ा मुझे वही दिख रहा है। सातवीं रेस 1400 मीटर के एक नंबर स्प्लेंडिडो अपसेट प्लेस आप देख सकते हैं। निकोलिना उम्मीद करते हैं बोर्ड में रहे, मैक्रॉन है यहाँ पे और तीन नंबर विड्रॉन कर दिया एरिदानी, तो ये भी वन टू की बैट हो गई है। फॉई है, लास्ट टाइम चौथा लगा है, लॉन्ग नेक से प्लेस में आ सकता है फॉरनेस ऑफ यू के साथ में। और एहरान प्लेस अपसेट और सात नंबर मर्जगोवल इम्प्रेसिव रन कह सकते हैं यार, किंग नाइट डिफेंसर के साथ में, और फिर क्रॉस वाटर को बीट किया था सवा पाँच लेंथों से। बहुत बढ़िया रन था यार वो, जिसमें क्रॉस वाटर जो लास्ट रन जीता है और लास्ट रन के बेस में ही मैं इस घोड़े को पिक लेके चलूंगा। सात नंबर मर्ज गोवल अक्षय कुमार, उम्मीद करते हैं एक और बेटर रन देखने को मिले। और इसी के साथ ठीक है दोस्तों, आ, बेंगलोर के लिए आप सभी को यार बेस्ट ऑफ लक और ऑल द बेस्ट. उम्मीद करते हैं बेंगलोर आपकी अच्छी जाए। इसके बाद मिलते हैं दोस्तों चेन्नई की रेसों में। ठीक है दोस्तों, बाय, टेक केयर मेरे भाइयों, bye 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 bye.